प्यारे विद्यार्थियों, स्वामी केश्वनन्द उनलाइन कलास में आपका पुर्षे स्वागत है जैसा कि हम पढ़ रहे थे तत्पुर्ष समास में व्यदीकरन तत्पुर्ष पढ़ रहे थे विवक्तियों के आधार परव्यदिकरन तत्पुर्ष समास के छे प्रकार होते हैं दितिया तत्पुर्ष, तर्तिया तत्पुर्ष, चतुर्ति तत्पुर्ष, पंचिमी तत्पुर्ष, और सश्टी तत्पुर्ष, और सब्तिमी तत्पुर्ष हमने दितिया तत्पुर्ष समास का भली भाति अध्यन कर लिया था इसका सूत्र हमें एक बार पुने बताते हैं आपको दितिया सिरित अतित पतित गत अत्यस्त प्राप्त आपन नहीं त्रतिया तत्पुर्व समास का सूत्र बताते हैं त्रतिया पूर्व सेदर सम उन अर्थ कल है निपुन मिस्र सलक्षनई चतुर्ती तत्पुर्व समास का सूत्र है चतुर्ती तदर्थ बली हित सुख रक्षितई पंचमी तत्पुर्व समास का सूत्र है पंचमी बहेन और एक दूसरा और लिखवाया था भै भीत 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 भीती विवीर इती सश्टी ततपुरुष और सप्तमी ततपुरुष आज हम अध्यन करेंगे देखिए सश्टी ततपुरुष समास का ऐसा कोई सूत्र नहीं है हाला कि मैंने बोर्ड पे लिखा है और वो इसलिए लिखा है कि आपको कारक पे ध्यान जाए आपका ध्यान कारक पर जाए जिसमें एक सूत्र लिखाया था मैंने सश्टी से से जिसका मैंने अर्थ बताया था संबंद में सश्टी विवक्ती होती है तो सबसे पहले हम सश्टी ततपुरुष और सब्तमी ततपुरुष का ध्यन करें उससे पहले इनका सूत्रों का एक बार समझ लीजिए दितिया ततपुरुष सूत्र क्या कहता है कि यदि आपका पद शिरित अतित पतित गत अतियस्त प्राप्त आपन यदि ये उत्तर पद में हैं तो संग्या पद में बगर देखे दितिया व्वक्ति लगा दो अब तृतिया व्वक्ति संग्या पद में कब लगानी सुनो पूर्व सेद्रस सम उन अर्थ कल है निपोन मिशर सलक्षण यदी ये उत्तरपद में हो तो त्रतियभ वक्ती संग्यापद में लगा दीजिए बात करें हम संग्यापद में चतुर्थी वक्ती कब लगानी है जब अर्थ बली हित शुख रक्षित ये सब्द उत्तर पद में हो तो सिंग्या पद में चतुर्ति वक्ति लगा दीजिए पंचमी वक्ति कब लगाएंगे भे के कारण में पंचमी वक्ति लगाएंगे एक सूत्र और बताया था कि भे बीत बीती बिवीर इती भे आजाए भीत आजाए भीती आजाए भीवी आजाए मुक्त है आजाए पतीत है आजाए मैंने आपको बताया है उधारणों में ठीक है चयूत है पद चयूत है एक उधारण बताया था चयूत है का अर्थ होता है अलग पदात चयूत है पद से अलग अब बात करें हम सस्टी तत्पुर्शमास की इसमें हला कि मैंने ये सूत्र लिख दिया ये कोई ज़रूरी नहीं ये इसका सूत्र है ये इसलिए लिखा है मैंने सेशे का अर्थ होता है संबंद में वैसे सेश का अर्थ संपूर्ण भी होता है आजहान दें, असे से, 80 पुuku हम बचा होते हैं इसका अरत हम लेंगे संवंधें, संन्बंध में कौन से वगती होती है सस्ठी, गर आपको संवंधें, संवंधें दो शब्द में लेंगे दोनों संंप良 होंगे, दोनों कैसे होंगे संग्या और दोनों संग्या शब्द होंगे तो दोनों में आपस में क्या होगा संबंद तो आप पूरुपद में सश्टी बवक्ति लगा दीजिए जैसे राज पूरुसे है पूरुसे का संबंद किस से है राजा से पूरुसे का संबंद किस से है राजा से देव पूजके का मतलब होता है पूजने वाला पूजने वाले का संबंद किस से है देवताओं से विध्याले आले का मतलब होता है इस्थान इस्थान का संबंद किस से है व बरप से बरप का जो इस्थान होता है बरप से ढखा हुआ इस्थान क्या हो कहलाता है हिमाल लो सीता पती, पती का संबंद किसे है सीता से पुत्र का संबंद किसे है दसरस से भक्त का संबंद किसे है देश से पुत्र का संबंद दासी से और सेवक का संबंद राजा से ज्यान का संबंद आत्मा से विकार का संबंद मन से और संगती का संबंद सज्जनों से सज्जनों की संगती ही क्या कहलाती है सत संगती पड़ा है आपने ठीक है सज्जनों की संगती सत संगती कहलाती है ये तेसाइद आदा है सत संगती इस तरह से ठीक है अब देखते हैं राजन राज सब्द नहीं है ये राजन सब्द है इसमें सश्टी भक्ति लगाओ राग्य है राग्य है पुरुष है उत्तरपद प्रधान करना है उत्तरपद में कोई परिवर्तन नहीं करना परिवर्त नहीं कर दोगे तो तत्पुरुष समास कैसे हो जागा तत्पुरुष समाज का उत्तरपद प्रधान होता है बिभक्ति किसमें लगती है संग्यापद में तो ये राजन सब्द है इसमें सश्टी वक्ति लगाई आपने तो राग्य है और ये प्रधान है पुरुष है उत्तरपद हो गया प्रधान देव में लगाई है विध्यायहा आले हिम में लगाईए हिमस्ये हिमस्ये आले सीता में लगाईए सस्थी सीतायहा पती सीतायहा पती दसरत में लगाईए सस्थी वक्ती दसरत अश्ये और क्या है पत्र है देश में लगाईए देश अश्ये भक्त है दासी में लगाईए सस्थी वक्ती दास्यहा नदी के चलते हैं ऐसे ही रूप चलते हैं नद्यЬ्यादासिका बनेगा दाश्यहा पुत्र है राझ शेवक है राझ राज नहीं है ये राजन है रागे है शच्ची वक्ति लगाई हमने रागे है शेवक है रागे है शेवक है इधर और तीन उधारने आत्म ग्यानम आत्मा का ग्यान आत्म सब्द नहीं है ये आत्मन सब्द है इसमें सश्टी भक्ति लगाई ये आत्मन है ग्यानम आत्मन है ग्यानम ठीक है इसका ये उधारन है मनों विकारे का क्या होगा विकार का सम्मंद किसे मन से मन से है मनस सब्द होता है सश्टी भक्ती लगाओ मन से है विकार है यह जो आपको मन से है विकार है मनस सब्द होता है मनस का मतलब होता है मन उसमें सश्टी भक्ती लगाएंगे मन सह बनेगा सत संगती इसका समा स्विग्रे होगा सताम संगती सज्जनों की संगती सत संगती का समा स्विग्रे क्या होगा सताम संगती सज्जनों की संगती मैंने आपको बता है पुरुष का संबंध किस से? राजा से तो जिससे संबंध होता है उसमें सिस्टी लगाएंगे, यह तो प्रधान है, उत्तर पद ज्योंके तो मिलेंगे आपको, जैसे पूरुष है, पूजके, आल्य है, पती, पुत्र है, भक्ते, पुत्र है, फिर सेवके, ज्यानम, यह उत्तर पद है, यह प्रधान होते हैं, मांत क्या कहता है शुनिये है कि सप्त मिलिख राया आपको सोंड लिख राय सित्ध लिख राय पकव लिख राय वन दॉट्श चे वक्त हैं कि सब्त मेन वक्त ररेख कभ लगाने चैस सूंड हो सीID हो थे मौंदय हो वन दूछ पॉने हैं चतूर रहे दक्छ थे इस तरह का सकते हैं पटू भी आ सकता है सबस्क्राप जर Jr है चतूर है Empore उत्तरपद में यह आपको ठीक है यदि यह भी आए तो आपको सब्सक्राइब बलगानी इन सब पढ़नों कर चूर और विद्धा त्रतिया तत्पुर्श में देखना पूर्व सम सेद्रस सम उनार्थ कले निपुन मिसर सेलेक्षन निपुन आ रहा है वहां पर ठीक है एक उधारन भी लिखाया था मैंने आपको आचार निपुन है तो आचारेन निपुन है आप इसमें सप्तमी वक्ती भी लगा सकते हो शिद्ध को सपनी सुंद सिद्ध पकव बंदश्च यह सूत्र है सही से देखो सूंद हो प़न देते अоче है उत्तरपद में छो में सूंद हो स्इद्द हो पकव बंद हो तो आपको स eerste सइब लेखाने है कौन सी लगाऊगे सफ्तमृ वह ये से देखो शोंड पक्व और फिर सोंड सिद्ध सुस्क सुस्क भी है इसमें एको सिद्ध सुस्क यहाँ पर आएगा सुस्क यह लो भई यह सुस्क यहाँ पर आएगा ठीक है सब्तमी सोंड सिद्ध सुस्क पक्व बंदश्च यह सूत्र में ही है सुस्क सुत्र में है एक और सब्द रह गया शुश्क, ठीक है? सोंड पक भी है, सोंड भी है, सिद्ध भी है, फिर सुश्क है और यह मैंने आपको बताए थे कि किसी भी संग्या सब्द में पटू आ जाए दक्ष आ जाए निपुन आ जाए चतुर आ जाए श्रेश्ट आ जाए तो आपको कौन सी वक्ति लगानी है सब्तमी वक्ति लगानी है और उसमें कौन सा समास होता है सब्तमी तत्पुरस समास दे पिर निपुन है उधारन रिपीट हुआ है अगला निपुने वाला फिर सोंड है और शिद्ध है सूत्र में है ये सोंड है सिद्ध है शुस्क है पकव है बंद है फिर सुस्क है ठीक है अब स्रेष्ट है ये भी स्रेष्ट जो है आपका स्रेष्ट भी प्रधान सब्द है उत्तर पद है डक्ष है ये भी प्रधान है पटू भी प्रधान है चतूर है बता रखा है मैंने अब इनमें सब्तमी भक्ती लगा देंगे देखो अक्ष में लगाईए अक्छेशू सप्तमी वक्ति का भवचन नहीं है अक्छेशू इस्थाली में लगाईए इस्थाल्याम इस्थाल्याम पक्व है कावे निपुन हैं कावे में लगाईए कावे युद्ध में लगाईए सप्तमी वक्ति युद्धे पान में लगाईए पाने पान में सब्तमी वक्ति पाने ग्राम में लगाईए ग्रामे आतप में लगाईए आतपे सब्तमी वक्ति आतपे कवी में लगाईए कवीशू कवी का क्या होगा कवीशू कवीश रेष्टे का होगा कवीशू रेष्टे है दर्म में लगा दीजिए आप धर्मे दर्मे दक्षे दर्मे निपुण सभा में लगाईए सभायाम सभायाम ठीक है और वाक में लगाईए वाची वाची चतुरहे वाक सब्द का सब्दे में वक्ती बहुवच्चन क्या होगा वाची चोटी की मात्रा है वाची चतुर है देखो हमने सब का उधारन पढ़ लिया ततपुरुस समास आज आपका कम्पलीट हो गया हमने दितिया तत्पुरुष समास पढ़ा जिसका उधारन, सूत्र हमने बताया कि दितिया शृत, आतित, पतित, गत, अतियस्त, प्राप्त, आपन, यह सब्द मिलेंगे, तो सेंग्य सब्द में कौन सी व्यवक्ति लगा देंगे, दितिया, और सुरी, समास का नाम क्या हो जा यह सब्दाएं तो संग्य सब्द में कौन सी वक्ति तृति हैं चतृति में मैंने आपको बताया कि तदर्थ बली हित सुख रक्षित है अर्थ मिले बली मिले सुख मिले हित मिले रक्षित मिले तो संग्या सब्द में कौन सी वक्ती चतुर्ती समास का नाम क्या हो जाएगा चतुर्ती तत्पुरुस समास पंचमी तत्पुरुस समास में हमने बताया पंचमी भेन भे का जो कारण होता है उसमें पंचमी वक्ती होती है दूसरा सूत्र भी बताया भे भीत भीती भीवीरिती भे आजाए भीत आजाए भीती आजाए भीवी आजाए मुक्ते आजाए पतीते आजाए तो इनमें कौन सी चयूते भी आजाए चयूते का मतलब होता है तो यह उधारन भी करवाए थे समास का नाम क्या हो जाएगा पंचमी तत्पुरुस समास सस्टी तत्पुरुस समास में हमने आपको सूत्र हाला की लिखाया वो सूत्र नहीं है समझने के लिए संबंद में सस्टी विवक्ती होती है उधारन डेल सारे पड़े हमने पुरुष का संबंद किसे है राजा से पूजक का पूजने वाले का संबंद किसे देवताओं से इस्थान का संबंद विद्या से इस्थान का संबंद बर्प से पती का संबंद सीता से पुत्र का संबंद दसरफ से बक्त का संबंद देश से प नियुद करता है। तो पूरुपद में शोगति लगा देते हैं। सब्क्तमी तत्पूर्द समस में हमने पढ़ा सब्सक्तमी सौंड सीद्सुश्ट पक्व बंदश्च को मैंने बोला है पहले नहीं नहीं बोला है सब्तमी सोंड सिद्ध सुष्क पक्व बंदश्च ये सूत्र है यदि आपको उत्तर पद में सोंड सिद्ध सुष्क पक्व बंद ये सब्द मिले तो संग्यापद में सब्तमी वक्ती लगा देते हैं एक बात और बताई मैंने आपको यदि उत्तर पद में उत्तर पद में यदि आपको दक्षे मिल जाए, निपुने मिल जाए, चतूरे मिल जाए, पटू मिल जाए, तो आपको क्या लगाना है? संग्यापद में सप्तमी विभक्ति लगानिए। दुबारा से समझ لو, सप्तमी तत्पुरु समाध का सूतर है, सप्तमी शोंडई, सिद्ध, सुष्क, पक्व, बंद्ध. यदि यह सब्द उत्तर पद में हों, तो संग्यापद में सप्तमी विभक्ति लगा देंगे। और समास का नाम हो जाएगा सपतमि तत्पोर समास और फार बता है कि किसी संग्या संग्या सब्द में के साथ दक्च निक्वो medicine पटु आजाए चतुर में ठीक है तो इसमें उस संग्या रोग में संध में भी ते छह था g व्यालगर देखेए है दर्म दक्ष है धर्मे दक्ष है सभा पटू सभायाम पटू वाक चतु रहे वाची चतु रहे वाची में सब्तमी वक्ति एक वर्चन है ठीक है तो विद्यार्तियों आज आपका तत्पुरुष समास के लिए रहा बाकी पढ़ेंगे अगला समास हम नेक्स्ट वीडियो मे आज के लिए इतना ही थैंक यू